एनकेपी सालवे मेडिकल कॉलेज और रतामंगिशकर अस्पताल के रेजिडेंट डॉक्टर को अपनी पूरीक शम्ता से चिकित्सा सेवाई देने के बाद भी कम भुगतान किया जाता है इसलिए नाराज डॉक्टरों ने सोमवार से वेतन रुद्धी की मांग को लेकर हरताल का आवहन किया है प्रदर्शनकारियों का दावा है कि यहां मरीजों के देखभाल प्रभावित हुई है क्योंकि करीब 150 डॉक्टर आंदोलन पर चले गए है एक छात्र जिसने अपनी MBBS की शिक्षा पूरी कर ली है उसे समंधित अस्पताल में एक वर्ष के लिए इंटर्ण के रूप में सेवा करनी होगी तबी उसे मेडिकल के डिगरी मिलती है इसे बीच सरकारी मेडिकल कॉलेजों और अस्पतालों में इंटर्ण के रूप में सेवा करने वालों को प्रती मां 11,000 रुपे का भुगतान किया जाता है जबकि नीजी कॉलेजों में 7,000 से 7,500 रुपे का भुगतान किया जाता है लेकिन नागपूर के सालवे मेडिकल कॉलेज और लतामंगेशकर अस्पताल के छात्रों को केवल 3000 रुपे का भुगतान किया जाता है एक सापता ही कवकाश काटने के बाद भी डॉक्टरों को धाई हजार ही वेतन मिलता है रेजिडेंट डॉक्टर ने समय समय पर कॉलेज प्रशासन से वजीफा बढ़ाने का अनुरोद किया हाला कि प्रदर्शनकारियों का दावा है कि उन्होंने आखिरकार हर्ताल शुरू कर दी है क्योंकि उन्हें पिछले दो महिनों से ये नहीं मिला है डॉक्टरों के हर्ताल पर जाने के बाद कॉलेज प्रशासन ने प्रदर्शनकारियों को आवशक वस्तू अधिनियम के तहट नोटिस जारी किया है डॉक्टरों के और अधिक आकुरुशित होने पर हर्तालियों ने बुद्वार को यहां आंदोलन तेस करने की चितावनी दी है वरतमान में यहां करीब 150 रिजिडेंट डॉक्टर है लाव यू दिपिका पाई सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरिट कालर मेरा फेवरिट डेस्टिनेशन मेरी फेवरिट डिश पर कोई यह नई पूछता कि फेवरिट डिश मैं बनाती कैसे हूँ अरे यार जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुँच ही जाता है सुरुची मसाले खाने में हो रुची तो घर लाइए सुरुची